गुड आफ्टरनून एवरीवन, आज हम हिमाचल जी के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपको आने वाले पुलिस के एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। हिमाचल प्रदेश का राज्य खेल क्या है? हॉकी, कबड्डी, वॉलीबॉल या फिर क्रिकेट? वॉलीबॉल हिमाचल प्रदेश का राज्य खेल है। जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जनजाति की आबादी कितनी है? तो उन अनुसूचित जनजाति की जो आबादी है जनगणना 2011 के अनुसार वो तीन लाख बानवे हजार एक सौ छब्बीस है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में भोजरी त्योहार मनाया जाता है? हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले में भोजरी त्योहार मनाया जाता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में गसोता मेला मनाया जाता है? सिरमौर, सोलन, शिमला या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। गसोता मेला जो है वो हमीरपुर में लगता है, हमीरपुर जिले में ये मनाया जाता है। बाणगंगा हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? बाणगंगा किसकी सहायक नदी है? बाणगंगा ब्यास की सहायक नदी है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी किस जिले में है? हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी किन्नौर जिले में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में तसोमरासी झील अवस्थित है? हिमाचल प्रदेश के किस जिले में तसोमरासी झील अवस्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इनमें से कोई नहीं, none of these, none of these. Tsomorasi झील लद्दाख में स्थित है, हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चुहाड़ घाटी अवस्थित है? Option A Mandi, B Kullu, C Una, D Bilaspur. Mandi जिले में चुहाड़ वैली अवस्थित है। जैद क्या है? हिंदू हैं, मुस्लिम है, बौद्ध हैं या जैन है? ये बौद्ध हैं। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश में दारकोटी राज्य के संस्थापक थे, तो दारकोटी राज्य के संस्थापक दुर्गा सिंह थे। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। शिमला नगर की स्थापना किसने की थी? शिमला नगर की स्थापना किसने की थी? शिमला नगर की स्थापना मेजर कैंडी ने की थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। लॉर्ड डलहौजी ने डलहौजी की स्थापना की थी। हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर मस्तगढ़ किला स्थित है? Option A Nurpur, B Fatehpur, C Sujanpur, D Pragpur. तो मस्तगढ़ किला जो है हिमाचल प्रदेश में ये कहाँ पर है? नूरपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन लोकप्रिय रूप से पहाड़ी सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो भज्जूमल को पहाड़ी सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है और बाबा कांसीराम को पहाड़ी गांधी के राम नाम से जाना जाता है। तो ये आपने ध्यान में रखना है। लाइफ ऑफ राजा शमशेर प्रकाश किसके द्वारा लिखी गई? A Balgovind, B M S Randhawa, C Ram Rahul, D N Majumdar. तो लाइफ ऑफ राजा शमशेर प्रकाश किसके द्वारा लिखी गई? बाल गोविंद के द्वारा यह लिखी गई। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। एम एस रंधावा की बात कर लेते हैं, इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? इन्होंने कांगड़ा पेंटिंग लिखी है। डी एन मजूमदार की बात करें तो इन्होंने हिमालयन पोलैंड्री लिखी है। जी डी खोसला ने हिमालयन सर्किट लिखी है और राम राहुल ने हिमालयन हिमालयन बॉर्डरलैंड लिखी है राम राहुल ने। तो राजा शमशेर प्रकाश की जो लाइफ ऑफ राजा शमशेर प्रकाश है वो बाल गोविंद ने लिखी है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which is the smallest dam in HP? Himachal Pradesh का सबसे छोटा बांध कौन सा है? तो पंडोह डैम हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा डैम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Percentage share of population of HP in total population of India. Bharat की कुल जनसंख्या में हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या का कितने प्रतिशत है? तो भारत की कुल जनसंख्या में हिमाचल प्रदेश की जनसंख्या का 0.57 परसेंट है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? A Pachhad, B Bharmour, C Lahaul Spiti, D Shimla ग्रामीण। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा Lahaul Spiti. Which mountain pass connects Kangra with Bharmour? Kangra को भरमौर से जोड़ने वाले दर्रों की बात करें तो इंदिरा हर दर्रा भी कांगड़ा को भरमौर से जोड़ता है, निकोड़ा दर्रा कांगड़ा को भरमौर से जोड़ता है। भीम सुतड़ी की बात करें, भीम सुतड़ी कांगड़ा को चंबा से जोड़ता है। जालसू दर्रा भी कांगड़ा को चंबा से जोड़ता है। तो इस तरह से ये दर्रे आपको याद रखने हैं। Lunani cold water spring Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? A Kangra, B Kullu, C Chamba, D Mandi. तो लुनानी कोल्ड वाटर स्प्रिंग जो है वो कांगड़ा में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। दामी घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो दामी घाटी हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर जिले में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। धार बहादुरपुर और धार बंदला के बीच यह स्थित है। श्रिंगटिंगू झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? A Lahaul Spiti, B Kinnaur, C Sirmaur, D Kullu. तो ये कुल्लू जिले में स्थित है। बुशहर रियासत की राजधानी किस स्थान पर स्थित थी? तो बुशहर रियासत की राजधानी कहाँ थी? बुशहर रियासत की जो राजधानी थी वो कामरू में स्थित थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, Kamru. The last ruler of Bhagat dominion was, Bhagat राजसी राज्य का अंतिम शासक कौन था? भगत राजसी राज्य की बात करें तो उसका अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन ए है Puran Singh, B Dalip Singh, C Durga Singh, D Ajit Singh. तो भगत राजसी राज्य का जो अंतिम शासक था वो दुर्गा सिंह था। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। बिलासपुर का पुराना नाम क्या था? बिलासपुर का जो पुराना नाम था वो क्या था? ब्यासपुर। बिलासपुर का पुराना नाम था। हिंडूर नालागढ़ का पुराना नाम था और सोनितपुर सराहन का पुराना नाम था।
धौलाधार पर्वत को लोकप्रिय रूप से किस नाम से जाना जाता है? धौलाधार पर्वत को लोकप्रिय रूप से मौलक पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। और शिवालिक को जो है मानक पर्वत के रूप में जाना जाता है। तो इस तरह से आपको ये भी याद रखना है। 88 क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश का कौन सा मंदिर भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के अधीन संरक्षित है? ऑप्शन ए रेणुका मंदिर, बी सुलनी मंदिर, सी हडिम्बा मंदिर, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी हिडिंबा मंदिर। भाई दो ना पाई दो नारा हिमाचल प्रदेश में किस आंदोलन के दौरान दिया गया? भाई दो ना पाई दो नारा हिमाचल प्रदेश में पंजौता मूवमेंट के दौरान दिया गया। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। जनवरी 26, 1948 को हिमाचल प्रदेश में अंतरिम सरकार की अध्यक्षता किसने की थी? हिमाचल प्रदेश में अंतरिम सरकार की जो अध्यक्षता थी वो किसने की थी? शिवानंद रमौल ने की थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश के किस क्रिकेटर ने 1017 मिनट के लिए बैटिंग क्रीज पर रुककर विश्व रिकॉर्ड बनाया? राजीव नैयर, ऋषि धवन, विशाल भाटिया, निखिल गंगटा। राजीव नैयर ने 1017 मिनट के लिए बैटिंग क्रीज पर रुककर विश्व रिकॉर्ड बनाया था। Career point university Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन ए है Solan, B Una, C Kangra, D Hamirpur. तो कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी हमीरपुर जिले में अवस्थित है, स्थित है। हिमाचल प्रदेश में धौलासीद जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? धौलासीद परियोजना की जो कार्यकारी एजेंसी है वो सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगर वीडियो आपको तेज लग रही है तो आप स्लो करके भी देख सकते हैं। क्वेश्चन 200 के आसपास हैं तो मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूं ताकि जल्द से जल्द पूरे क्वेश्चनों को कंप्लीट किया जा सके। हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना 1999 से 2000 के बीच प्रारंभ की गई। सांद और साबू हिमाचल प्रदेश के किस जिले के लोक नृत्य हैं? सांद और साबू हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले के लोक नृत्य। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? केलोंग, कल्पा, पू या पांगी। तो गो, गोची उत्सव कहाँ मनाया जाता है? गोची उत्सव लाहौल में मनाया, गोची उत्सव जो है वो केलोंग में मनाया जाता है और ये पुत, पुत्र के जन्म के उत्सव पर मनाया जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, केलोंग में मनाया जाता है और खोजला त्योहार भी लाहौल में ही मनाया जाता है। प्रसिद्ध क्रांतिकारी लेखक यशपाल शर्मा किस जिले से संबंधित हैं? तो यशपाल शर्मा हमीरपुर से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, हमीरपुर से भूपुल विलेज से यह संबंधित है।
नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त कौन थे? तो हिमाचल प्रदेश के जो प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त थे वो कौन थे? राणा हिमाचल प्रदेश के प्रथम सूचना आयुक्त, मुख्य सूचना आयुक्त थे। In which year All India Centre All India Radio Centre was set up at Shimla? 1955 में शिमला में ऑल इंडिया रेडियो सेंटर स्थापित किया गया। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए 48 क्वेश्चन, पंजाब पुनर्गठन आयोग 1966 की अध्यक्षता किसने की? Fazal Ali, K M Panikkar, H N Kunzru, J C Shah. तो पंजाब पुनर्गठन आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? जेसी शाह ने पंजाब पुनर्गठन आयोग की अध्यक्षता की थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। चंद्रा और भागा घाटी में का नववर्ष क्या कहलाता है? चंद्रा और भागा घाटी का नववर्ष क्या कहलाता है? A Phaguli, B Halda, C Gochi, D Gaimur. तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा हाल्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which town of Himachal Pradesh is known as Chhoti Kashi? Chhoti Kashi के नाम से किसको जाना जाता है? तो छोटी काशी के नाम से मंडी को जाना जाता है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। The Hatu fort in HP is located in the territory of, option A है Mandi valley, B Kullu valley, C Sangla valley, D none of these. तो डी नन ऑफ these इसका सही आंसर होगा, none of these. Hatu fort कहाँ पर है? हाटू फोर्ट जो है शिमला में है। When did Mahatma Gandhi visit Dharampur Solan and deliver a speech? Mahatma Gandhi Shimla कब आए थे? महात्मा गांधी सॉरी महात्मा गांधी धर्मपुर सोलन कब आए थे? महात्मा गांधी धर्मपुर सोलन जो था वो 1939 में आए थे और उन्होंने स्पीच दी थी, सोलन के धर्मपुर में आए थे। अर्जुन अवार्ड प्राप्त करने वाली प्रथम हिमाचली खिलाड़ी कौन थी? सीता गोस्वाई, सुमन रावत, रजनी गौतम, कांता सूद। सुमन रावत रावत जो था अर्जुन अवार्ड करने वाली पहली हिमा पहली हिमाचली खिलाड़ी थी और इनको कब अर्जुन अवार्ड मिला था? 1987 में इनको अर्जुन अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चंबा काशीदाकारी और रुमाल के परिवर्तन में किसने गहन रुचि ली? Option A Champavati, B Sahil Barman, C Bimal Sharma, D Kamla Devi Chattopadhyay. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी कमला देवी चट्टोपाध्याय। कांगड़ा का मसरूर मंदिर किस शताब्दी में निर्मित हुआ? तो कांगड़ा का मसरूर मंदिर जो है आठवीं शताब्दी में निर्मित हुआ। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। मंडी शिवरात्रि मेला किसने प्रारंभ किया? तो मंडी का शिवरात्रि मेला किसने प्रारंभ किया? अजबर सेन ने मंडी का शिवरात्रि मेला प्रारंभ किया। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा Ajbar Sen. Aryan came to Himachal Pradesh from, Arya Himachal Pradesh में कहाँ से आए थे? तो आर्य जो थे हिमाचल प्रदेश में सेंट्रल एशिया से, मध्य एशिया से आए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यूएस क्लब शिमला मूल रूप से किस ब्रिटिश शासक का आवास था? तो यूएस क्लब शिमला जो था मूल रूप से सर जर्मिहा ब्राइंट का आवास था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा का प्रथम स्पीकर कौन था? हिमाचल प्रदेश विधानसभा का जो प्रथम स्पीकर था वो जयवंत राम थे। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। और जो प्रथम महिला स्पीकर थी वो विद्या स्टोक थी। आपको यह भी याद रखना है, प्रथम महिला स्पीकर जो थी वो विद्या स्टोक थी और प्रथम स्पीकर जो थे वो जयवंत राम थे। Who was the ruler of Bushahr state when 1857 revolt took place? जब अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय जो था, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय बुशहर का शासक कौन था? तो शमशेर सिंह बुशहर का शासक था उस समय। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। सिक्सटी का ऑप्शन ए सही आंसर होगा, Shamsher Singh. Who founded the Bhagal state? Bhagal राज्य की स्थापना किसने की? संपूर्णा डे, बाला डे, नामा डे, अजय डे। तो अजय देव ने भागल राज्य की स्थापना की थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। What was the earlier name of Sundernagar town? Sundernagar का शहर का पुराना नाम क्या था? सुंदरनगर शहर का पुराना नाम जो था वो बनेड था। बनेड इसका पुराना नाम था। कुल्लू वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? कुल्लू वंश का जो सबसे शक्तिशाली राजा था वो राजा जगत सिंह था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। किसने कांगड़ा लाइब्रेरी की पुस्तकों का आधिपत्य लिया और उन्हें फारसी में अनुवादित करवाया? तो फिर फिरोज शाह तुगलक ने कांगड़ा लाइब्रेरी की पुस्तकों को फारसी में अनुवादित करवाया था। कौन सा जिला अपनी सीमा कांगड़ा के साथ शेयर नहीं करता? बिलासपुर जो है वो अपनी सीमा कांगड़ा के साथ शेयर नहीं करता। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। सिक्सटी सिक्स देखिए, Markanda Khad flow in which district of HP? Markanda Khad Himachal Pradesh के किस जिले में बहती है? Option A Kangra, B Bilaspur, C Chamba, D Sirmaur. तो मारकंडा खड्ड कहाँ बहती है? मारकंडा खड्ड जो है वो सिरमौर में बहती है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। शिमला डिस्ट्रिक्ट में नदी सतलुज कहाँ से प्रवेश करती है? तो ये बढ़ल से प्रवेश करती है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, बढ़ल से प्रवेश करती है। स्थानीय भाषा में ग्लेशियर को किस नाम से जाना जाता है? ए ब्यूल्ड, बी धरत घरत, सी सिगड़ी, डी सैगरना। तो सिगड़ी के नाम से स्थानीय भाषा में ग्लेशियर को जाना जाता है। निम्न में से कौन सा शहर शिवालिक पर्वतमाला में नहीं आता? A Chamba, B Jogindernagar, C Palampur, D Manali. Option D सही आंसर होगा, मनाली शिवालिक रेंज में नहीं आता, शिवालिक पर्वतमाला में मनाली नहीं आता।
निम्नलिखित में से कौन सा हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में औद्योगिक केंद्र नहीं है? तो कौन सा सोलन जिले में औद्योगिक केंद्र नहीं है? अर्की सोलन जिले में औद्योगिक केंद्र नहीं है। 154 का ऑप्शन ए सही आंसर होगा, अर्की। हिमाचल प्रदेश की पश्चिम पहाड़ियों में प्रवेश करने वाली दूसरी जाति कौन सी थी? तो हिमाचल प्रदेश की पश्चिम पहाड़ियों में प्रवेश करने वाली दूसरी जाति किरात थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, Kirat. Who was the first governor of HP? Himachal Pradesh के पहले गवर्नर कौन थे? हिमाचल प्रदेश के जो पहले गवर्नर थे एस चक्रवर्ती थे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। Which of the following titles was not conferred on Raja Amar Prakash of Sirmaur by the British government? British सरकार द्वारा सिरमौर के राजा अमर प्रकाश को कौन सी उपाधि प्रदान नहीं की गई थी? तो लेफ्टिनेंट कर्नल की उपाधि उसे प्रदान नहीं की गई थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। 158 देखिए, हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध लूणू मैदान स्थित है। लूणू मैदान हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? लूणू मैदान हिमाचल प्रदेश में बिलासपुर में स्थित है। ऑप्शन, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। बिलासपुर में लूणू मैदान स्थित है और यहाँ पर नलवाड़ी मेला लगता है जिसको डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने शुरू करवाया था और यह पशुओं का मेला है। Singola pass is located in which district of HP? Singola pass Himachal Pradesh के किस जिले में स्थित है? सिंगोला पास हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में स्थित है। Which is the biggest airport in HP? Himachal Pradesh का सबसे बड़ा विमानपत्तन कौन सा है? A Bhuntar, B Rangrik, C Jubarhatti, D Gaggal. तो गग्गल हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। गग्गल हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the old name of Nalagarh was, Nalagarh का पुराना नाम क्या था? Option A Hindur, B Nagarkot, C Suket, D इनमें से कोई नहीं। तो नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? हिंडूर नालागढ़ का पुराना नाम था। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। मुगलों से युद्ध करने के लिए किस राजसी राज्य के राजा ने गुरु गोविंद सिंह को आमंत्रण दिया? A Bushahr, B Hindur, C Sirmaur, D Suket. Sirmaur के राजा ने मुगलों से युद्ध करने के लिए गुरु गोविंद सिंह को आमंत्रण दिया था। HP became union territory in the year, Himachal Pradesh किस वर्ष केंद्र शासित प्रदेश बना? 15 अप्रैल 1948 को 30 छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर हिमाचल प्रदेश का गठन किया गया था। 1948 से उन्नीस सौ इक्यावन तक हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त क्षेत्र था। उन्नीस सौ इक्यावन से 1956 तक हिमाचल प्रदेश ग श्रेणी का राज्य था। 1956 से 1971 तक हिमाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। तो इसका सही आंसर होगा 1956। और 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कुंजुम दर्रा अवस्थित है? Option A Kullu, B Lahaul Spiti, C Chamba, D Kangra.
कुंजुम दर्रा कहाँ अवस्थित है? कुंजुम दर्रा लाहौल स्पीति में है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा और इसकी जो ऊंचाई है वो 4520 मीटर इसकी ऊंचाई है। बसपा किसकी सहायक नदी है? ऑप्शन ए है Beas, B Chenab, C Yamuna, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बसपा किसकी सहायक नदी है? बसपा सतलुज की सहायक नदी है। बसपा और स्पीति सतलुज की सहायक नदियां हैं। ब्यास की सतलुज नदियों के बारे में जान लेते हैं। ब्यास की सहायक नदियां कौन कौन सी हैं? बनेर, बाणगंगा, लूनी, पार्वती, सैंज, तीर्थन, हालरा, ये ब्यास की सहायक नदियां हैं। रावी की सहायक नदियों की बात करें तो रावी की जो सहायक नदियां हैं भांदल, तंतगिरी, छतरानी, स्यूल, साल, बलजेड़ी, ये रावी की सहायक नदियां हैं। चिनाब की चंद्रा और भागा हैं। और यमुना की सहायक नदियों के बारे में भी जान लेते हैं। गिरी, टॉन्स, पब्बर और आंध्रा, ये यमुना की सहायक नदियां हैं। तो बसपा किसकी सहायक नदी है? बसपा सतलुज की सहायक नदी है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कायस वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है? तो कायस वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? यह कुल्लू जिले में अवस्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? ऑप्शन ए मोनाल, बी तोता, सी पश्चिम ट्रैगोपोन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा सी पश्चिम ट्रैगोपोन। हिमाचल प्रदेश का ये स्टेट बर्ड है जुजुराना। नेक्स्ट देखिए, Thirot hydroelectric project is constructed on which river of HP? Thirot जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? चार दशमलव पाँच जीरो मेगावाट की यह परियोजना थिरोट नाला यानी चिनाब की सहायक नदी पर बनी है, जिला लाहौल स्पीति। तो इसका सही आंसर होगा option A Chenab. The longest national highway of HP is Himachal Pradesh का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? हिमाचल प्रदेश का जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है वो कौन सा है? एन एच फाइव, जिसको पहले एन एच ट्वेंटी टू के नाम से जाना जाता था और अब एन एच फाइव के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Bhadrapur fort is located in which district of HP? Himachal Pradesh के किस जिले में बहादुरपुर किला स्थित है? तो ये बिलासपुर जिले में स्थित है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Hari Rai temple is located in which district of HP? One forty nine देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में हरि राय मंदिर स्थित है? Option A Mandi, B Kangra, C Kullu, D Chamba. Hari Rai मंदिर कहाँ अवस्थित है? हरि राय मंदिर चंबा जिले में अवस्थित है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश की किस जनजाति द्वारा डंडारस नृत्य किया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश की गद्दी जनजाति द्वारा डंडारस नृत्य किया जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। किसने, किसके द्वारा रची गई प्रेम कविताओं से गोम्पा चित्रकला की शैली का उद्भव हुआ? Option A Jaydev, B Keshavdas, C A और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों।
Losar is a festival of which religious community in HP? Himachal Pradesh का कौन सा धार्मिक समुदाय लोसर त्यौहार मनाता है? तो लोसर त्यौहार कौन मनाता है? लोसर त्यौहार बुद्धिस्ट मनाते हैं, बौद्ध। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में नौली मेला मनाया जाता है? हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में नौली मेला मनाया जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश लोकायुक्त अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? 1978, 1981, 1983, 1985। तो हिमाचल प्रदेश लोकायुक्त अधिनियम 1983 में पारित हुआ। ऑप्शन सी। जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है? जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व 123 है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, Bhot is the name given to Bhot किसको नाम दिया गया है? ए किन्नौर, किन्नौरी, बी पांगी। भोट किन तिब्बतियों को नाम दिया गया है? ए किन्नौरी, बी पा, पंगवाल, सी डोडरा कुआर, डी कांगड़ा वैली। तो भोट जो है वो किसको नाम दिया गया है? पांगी के तिब्बतियों को भोट नाम दिया गया है। Surya temple is located, Surya temple कहाँ स्थित है? Option A Nagar, B Bushahr, C Nirath, D Gasota. Surya temple Nirath में स्थित है। Option C. Who was the engineer of Senan power house? Senan power house का इंजीनियर, सैनन पावर हाउस का इंजीनियर कौन था? तो बीसी बेटे सैनन पावर हाउस का इंजीनियर था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Which state is located to the south of Himachal Pradesh? Himachal के दक्षिण में कौन सा राज्य है? हिमाचल के दक्षिण में कौन है? हिमाचल के दक्षिण में हरियाणा है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। और एचपी के दक्षिण पूर्व में उत्तराखंड है और एचपी के पश्चिमी में पंजाब है और उत्तर में जम्मू कश्मीर है। निम्न में से कौन सा शिवालिक पर्वत श्रेणी में नहीं आता? कौन सा शहर शिवालिक पर्वत श्रेणी में नहीं आता? ऑप्शन सी रामपुर शिवालिक पर्वत श्रेणी में नहीं आता। The lake Kumarwah is located in which of the following district of HP? Kumarwah झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? कुमरवाह झील हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। साच दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आता है? Option A Mandi, B Kinnaur, C Shimla, D Chamba. तो साच दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में आता है? साच दर्रा चंबा जिले में आता है। चंबा को पांगी से जोड़ता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नूरपुर राज्य किसके शासनकाल में पराकाष्ठ पर था? नूरपुर राज्य किसके शासनकाल में पराकाष्ठ पर था? जगत सिंह के शासनकाल में पराकाष्ठ पर था। Who founded the Mandi state in around 1200 AD? तो मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी? मंडी रियासत की स्थापना बाण सेन ने 1300 ईस्वी के आसपास की थी और मंडी शहर की स्थापना अजबर सेन ने 1526 ईस्वी के आसपास की थी।
धामी गोलीकांड किस वर्ष हुआ? धामी गोलीकांड उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। श्री गोपाल मंदिर कहाँ स्थित है? Option A Bilaspur, B Kullu, C Chamba, D Solan. Shri Gopal मंदिर कहाँ स्थित है? श्री गोपाल मंदिर बिलासपुर में स्थित है। और श्री गोपाल मंदिर का जो निर्माण है किसने करवाया था? इसका निर्माण राजा आनंद चंद ने 1938 में करवाया था। किसने सोलह सौ तिरपन ईस्वी में कुल्लू में रघुनाथ जी की मूर्ति प्रतिष्ठापित की थी? तो जगत सिंह ने सोलह सौ तिरपन ईस्वी में रघुनाथ जी की मूर्ति प्रतिष्ठापित की थी। बेताज क्या है? बेताज लाहौल क्षेत्र के व्यावसायिक नर्तक हैं, पुजारी हैं, विद्वान पुरुष हैं या योद्धा हैं? तो ये प्रोफेशनल डांसर हैं, व्यावसायिक नर्तक हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। पत्थर का खेल प्रसिद्ध मेला कहाँ का है? ऑप्शन ए हलोग का, जल्ली का, नारकंडा का, डी मशोबरा का। तो हलोग का ये प्रसिद्ध मेला है पत्थर का खेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तिब्बती चिकित्सा और खगोलीय संस्थान कहाँ अवस्थित है? रिवालसर में है या फिर धर्मशाला, रेणुका या फिर मणिकर्ण में? तो ये रिवालसर सॉरी धर्मशाला में है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। सौरभ वन विहार अवस्थित है। सौरभ वन विहार कहाँ अवस्थित है? सौरभ वन विहार पालमपुर में अवस्थित है। Option D. Karan Rai is famous variety of. Karan Rai एक प्रसिद्ध किस्म है। किसकी प्रसिद्ध किस्म है? तुलसी की है या सरसों की या अलसी की? तो सरसों की ये प्रसिद्ध किस्म है कर्ण राय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Ice skating club Himachal Pradesh के किस जिले में अवस्थित है? तो आइस स्केटिंग क्लब शिमला जिले में अवस्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। 170 देखिए, इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज कहाँ अवस्थित है? तो आईजीएमसी कहाँ पर है ये आप सभी को पता ही है, आईजीएमसी शिमला में है। Doctor Y S Parmar University of Horticulture and Forestry was established in the year of. Doctor Y S Parmar University की स्थापना कब हुई थी? 1985 में इसकी स्थापना हुई थी। और पालमपुर यूनिवर्सिटी की स्थापना की बात करें 1978 में उसकी स्थापना हुई थी। और एचपीयू की स्थापना कब हुई थी? 1970 में एचपीयू की स्थापना हुई थी। तो पालमपुर यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई थी? 1978 और एचपीयू की 1970 और नॉन यूनिवर्सिटी की 1985। हिमाचल प्रदेश का सबसे धनी आबाद घनी आबादी वाला जिला कौन सा है? हिमाचल प्रदेश की सबसे घनी आबादी वाला जिला कौन सा है? सबसे अधिक जनसंख्या कांगड़ा जिले में है और सबसे कम जनसंख्या लाहौल स्पीति जिले में है। और जनस-, जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक किसका है? हमीरपुर जिले का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमाचल प्रदेश में अनुसूचित जाति आबादी राज्य की कुल आबादी का लगभग कितने प्रतिशत है? तो ऐसी पॉपुलेशन जो है हिमाचल प्रदेश की कुल आबादी का 25% है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा।
निम्न में से कौन सा जिला सबसे पहले बनाया गया? Option A Solan, B Mandi, C Chamba, D Kinnaur. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी मंडी। हिमाचल प्रदेश की राज्य विधानसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? M H Beg, T B R Tatachari, M M Himmat Singh, Pandit Jaywant Ram. प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? प्रथम विधानसभा अध्यक्ष पंडित जय जयवंत राम थे। और टी बी तत्ताचारी कौन थे? टी बी आर तत्ताचारी प्रथम लोकायुक्त थे। 176 देखिए, the popular Holi festival is incomparably celebrated in which place. लोकप्रिय होली का त्यौहार अतुलनीय रूप से किस स्थान पर मनाया जाता है? तो सुजानपुर में मनाया जाता है, सुजा ऑप्शन ए। स्वांगटेगी नृत्य किस त्यौहार में प्रस्तुत किया जाता है? शिवरात्रि, नवरात्रा, दिवाली या इनमें से कोई नहीं। तो स्वांगटे स्वांगटेगी नृत्य कब प्रस्तुत किया स्वांगटेगी नृत्य कब प्रस्तुत किया जाता है, इसके बारे में आप कमेंट करके जरूर बताएँ कि स्वांगटेगी नृत्य कब प्रस्तुत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following district of Himachal Pradesh has least road network. Himachal Pradesh में निम्नलिखित किस जिले में सबसे कम सड़क नेटवर्क है? Option A Una, B Kangra, C Kinnaur, D Kullu. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी किन्नौर में सबसे कम सड़क नेटवर्क है। स्पीति और किन्नौर कौन सी पर्वत श्रृंखला द्वारा तिब्बत से पृथक होते हैं? तो स्पीति और किन्नौर किससे? जास्कर से तिब्बत, जास्कर से तिब्बत से पृथक होते हैं। हैंगरैंग घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? A Kinnaur, B Sirmaur, C Kullu, D Lahaul Spiti. तो हैंगरैंग वैली किन्नौर जिले में अवस्थित है, ऑप्शन ए। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? Option A Sutlej, B Beas, C Chenab, D Yamuna. Himachal Pradesh की सबसे लंबी नदी की बात करें तो वो सतलुज है। हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी सतलुज है। और जल घनत्व के हिसाब से बात करें तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी चिनाब है जल घनत्व के हिसाब से, और लंबाई के हिसाब से सतलुज नदी है। पर्यटन मानचित्र पर हिमाचल प्रदेश किस नाम द्वारा परिचित है? शिवभूमि, सेवभूमि, आड़ू का कटोरा, देवभूमि। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश को देवभूमि के नाम से जाना जाता है। थर्टीन क्वेश्चन देखिए, Sitidhar is located in which district of HP. Sitidhar कौन से जिले में है? तो सीतीधार कुल्लू जिले में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? हिमाचल प्रदेश विधानसभा का जो प्रथम उपाध्यक्ष थे वो कौन थे? कृष्णचंद्र हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष थे। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
सोलन में जनवरी 1948 में आयोजित शिमला पहाड़ी राज्य शासकों और प्रजामंडल प्रतिनिधियों की संयुक्त सभा के अध्यक्ष कौन थे? A Durga Singh, B Anand Chand, C Vijay Singh, D Garuda Sen. तो इसका सही आंसर होगा option A Durga Singh. When did a popular minister head, uh, ministry headed by Doctor Y S Parmar assume office in the part C state of HP? तो इसका सही आंसर होगा 24 मार्च उन्नीस सौ बावन। 24 मार्च उन्नीस सौ बावन इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which Sikh Guru is linked with the Paonta Sahib Gurdwara? कौन से सिख गुरु पांवटा साहिब गुरुद्वारा से संबंध रखते हैं? तो गुरु गोविंद सिंह पांवटा साहिब गुरुद्वारा से संबंध रखते हैं, ऑप्शन डी। एटीन क्वेश्चन देखिए, शिमला के मॉल रोड की दीवारों पर भित्ति चित्रों जो कि हिमाचली लोगों के सेब तोड़ने के कौशल को प्रदर्शित करते हैं का सृजक कौन है? A S N Roerich, Sobha Singh, M C Saxena, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा option C M C Saxena. Which Kangra ruler accepted the rule of Akbar? किस कांगड़ा शासक ने अकबर का शासन स्वीकार किया? नाइनटीन क्वेश्चन देखिए, किस कांगड़ा शासक ने अकबर का शासन स्वीकार किया? तो धर्मचंद ने अकबर का शासन स्वीकार किया, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। भारतीय संसद ने किस दिन हिमाचल प्रदेश राज्य अधिनियम पारित किया? तो भारतीय संसद ने 18 दिसंबर 1970 को राज्य अधिनियम पारित किया। The Kiang, Bakiang and Banyangchu are the famous dances of Kiang, Bakiang और बेनयांगचू कहाँ के प्रसिद्ध नृत्य हैं? मंडी के, कुल्लू के, लाहौल स्पीति के या फिर किन्नौर के? तो इसका सही आंसर होगा option D Kinnaur. In which year the target of total electrification was achieved in HP? संपूर्ण विद्युतीकरण का लक्ष्य हिमाचल प्रदेश ने किस वर्ष प्राप्त किया? तो संपूर्ण विद्युतीकरण का लक्ष्य हिमाचल प्रदेश ने 1988, 1948 में प्राप्त किया। सन 1989 में प्रथम पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम पुरस्कार किसे प्राप्त, किसे प्रदान किया गया या किसने प्रदान किया? तो ये जयदेव किरण ने प्राप्त किया। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, total number of Vidhan Sabha seats in Hamirpur district of HP. Hamirpur में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो हमीरपुर में विधानसभा सीटों की संख्या पाँच है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Spiti is a tributary of which river of HP? Spiti Himachal Pradesh की किस नदी की सहायक नदी है? तो स्पीति जो है सतलुज की सहायक नदी है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Sangla valley is also known as, Sangla घाटी को और किस नाम से जाना जाता है? तो सांगला घाटी को बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है।
Indrikila mountain peak is located in which district of HP? Indrikila पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इंद्रकिला पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। पोरी पर्व हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? Option A Sirmaur, B Solan, C Kinnaur, D Lahaul Spiti. तो जो पोरी उत्सव है वो लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। लक्ष्मी नारायण मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है Baijnath, B Bharmour, C Chamba, D Pragpur. तो चंबा में लक्ष्मी नारायण मंदिर स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। First railway line of HP Himachal Pradesh की पहली रेलवे लाइन कौन सी थी? तो कालका शिमला रेलवे लाइन जो थी हिमाचल प्रदेश की पहली रेलवे लाइन थी, option A. Which district of HP has highest population density? Himachal Pradesh के किस जिले में उच्चतम जनसंख्या घनत्व है? तो हमीरपुर जिले में उच्चतम जनसंख्या घनत्व है, ऑप्शन डी। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में उपमंडल व तहसीलों की संख्या, उपमंडल तहसीलों की संख्या, उप तहसीलों की संख्या सॉरी अधिक है? तो मंडी जिला, option B. Dodra Kwar revolt took place in which year? Dodra Kwar विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए 1906 में हुआ था। भारत की यात्रा करने वाले भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो शिमला की यात्रा होगा शायद ये क्वेश्चन में, तो वो लॉर्ड एमरेस्ट थे, option D. Founder of Kyonthal princely state was, Kyonthal राजसी राज्य के संस्थापक कौन थे? क्योंथल राजसी राज्य की जो स्थापना थी वो किसने की थी? गिरिसेन ने की थी, ऑप्शन सी। हिमाचल प्रदेश के मलाना टू जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो इसकी कार्यकारी एजेंसी एवरेस्ट प्राइवेट लिमिटेड है, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Maharaja Agrasen university is located at which place in HP? Maharaja Agrasen विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो ये बद्दी में स्थित है, option A. Longitudinal extent of HP is, Himachal Pradesh का जो हिमाचल प्रदेश का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो हिमाचल प्रदेश का देशांतरीय विस्तार ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, 75 degree 47 minute to 79 degree 4 minute east. Number of municipal corporation in HP is, Himachal Pradesh में नगर पालिकाओं की संख्या कितनी है? तो हिमाचल प्रदेश में नगर पालिकाओं की संख्या 5 है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। सुक्करखड हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सुक्करखड हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में स्थित है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। सुक्करखड हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में स्थित है।
Siul is tributary of which river of HP? Siul Himachal Pradesh की किस नदी की सहायक नदी है? तो सियूल जो है वो किसकी सहायक नदी है? सियूल रावी की सहायक नदी है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा, रावी की सहायक नदी है। Baba Bhadbhag Singh fair is celebrated in which district of HP? तो बाबा बड़भाग सिंह मेला ऊना जिले में मनाया जाता है। ऊना जिले में बाबा बड़भाग सिंह मेला लगता है। प्रख्यात पर्यावरणविद किंकरी देवी हिमाचल प्रदेश के किस जिले की रहने वाली हैं? किंकरी देवी सिरमौर की रहने वाली हैं। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। हाटू पर्वत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो हाटू पर्वत हिमाचल प्रदेश के शिमला जिले में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। Chuhar valley is located in which district of HP? Chuhar घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तो चुहार घाटी हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में स्थित है। पिन पार्वती राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो पिन पार्वती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये लाहौल स्पीति में स्थित है पिन पार्वती राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Bhunda festival is celebrated in which district of HP? Bhunda उत्सव कुल्लू जिले में मनाया जाता है। ऑप्शन ए। चंबा शासन किस वर्ष स्थापित हुआ? 550 एडी, 600 एडी, 650 एडी या फिर 750 एडी। तो चंबा, जो चंबा राज्य की जो स्थापना है वो 550 एडी में की गई थी। किसने की थी? चंबा राज्य की स्थापना 550 एडी में की गई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। 550 एडी में चंबा राज्य की स्थापना की गई थी मेरू वर्मन के द्वारा। सुकेत राजसी राज्य का संस्थापक कौन था? सुकेत राजसी राज्य का संस्थापक कौन था? तो इसका सही आंसर होगा बीरसेन। बीरसेन जो था सुकेत राजसी राज्य का संस्थापक था। Option B. The old name of Jubbul was, Jubbal का पुराना नाम क्या था? तो जुब्बल का पुराना नाम देवरा था। बनेड़ किसका? सुंदरनगर का पुराना नाम था। हिंडूर नालागढ़ का पुराना नाम था और कीरग्राम बैजनाथ का पुराना नाम था। इस तरह से आपको इनको भी याद रखना है। Which is the executing agency of Pong hydro electric project? Pong hydro electric project की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो B B M B Pong hydro electric project की कार्यकारी एजेंसी है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। Eternal university is located at which place of HP? तो एटर्नल यूनिवर्सिटी कहाँ है? बड़ू साहिब में, बड़ा साहिब नहीं है। एटर्नल यूनिवर्सिटी जो है वो बड़ू साहिब में स्थित है। बड़ू साहिब में एटर्नल यूनिवर्सिटी है, तो आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, भूरी सिंह संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो भूरी सिंह संग्रहालय चंबा में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। The Himalayan art was written by, Himalayan art जो है किसके द्वारा, आ, किसके द्वारा लिखी गई थी? Option A J C French, B Karl Khandelwal, C M S Randhawa, D W G Archer. Himalayan art J C French द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Sansar Chandra Chandra Sansar Chand was the ruler of erstwhile state. Sansar Chand कौन सी भूतपूर्व राज्य का राजा था? तो संसार चंद कांगड़ा का राजा था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। The capital of Rampur Bushahr was never located at. Rampur Bushahr की राजधानी कभी यहाँ स्थित नहीं थी। Option A Kamru, B Rampur, C Sarahan, D Pio. तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। पियर इसकी, पियो इसकी राजधानी कभी भी नहीं रही। The Bhutnath temple is located at. Bhutnath मंदिर कहाँ स्थित है? भुंतर, देहरा गोपीपुर, मंडी, डी ऊना। तो भूतनाथ टेम्पल मंडी जिले में स्थित है। शिप ब्रीडिंग फार्म कहाँ स्थित है? दौलतपुर में, नारकंडा में, ताल में या टिस्सा में? तो शिप ब्रीडिंग फार्म जो है वो कहाँ है? ताल में स्थित है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। सीतीधार हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो सीतीधार कहाँ स्थित है? सीतीधार कुल्लू जिले में स्थित है। Where is Bhuri Singh museum in HP? Bhuri Singh museum Himachal Pradesh में कहाँ है? ये चंबा जिले में स्थित है। ऑप्शन सी बी इसका सही आंसर होगा। Which Himachali won Victoria Cross during the Second World War? Jamadar Lala ने विक्टोरिया क्रॉस ब्रिज क्रॉस जीता था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Who won the silver medal from Tokyo Para Olympic from HP? तो निषाद कुमार ने हिमाचल प्रदेश से टोक्यो पैरा ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। Origin of Pabbar river in Himachal Pradesh is. Pabbar नदी हिमाचल प्रदेश में कहाँ से निकलती है? तो पब्बर नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन ए है Chandranahan, B Chandra Lake, C Gobind Sagar, D Manimahesh. तो चंद्रनाहन से पब्बर नदी निकलती है, चंद्रनाहन झील से निकलती है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Group of 84 temple built in Himachal Pradesh in ninth century is at. चौरासी मंदिरों का समूह हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर होगा भरमौर में चौरासी मंदिरों का समूह है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। यह आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। हमने लगभग 200 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, तो आप इनको ध्यान से पढ़िए, आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेंगे। बाकी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमने जल्दी जल्दी डिस्कस किए हैं ताकि जल्दी से वीडियो को हम ख़त्म कर सकें। हम डिटेल में अभी बाद में इनको डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you and best of luck for your upcoming exams.